सो आंग गई ना को भाया आतो गाउच पड़े आने ना यू यू नू आले अपना गारा उपन गई ना को लो आख अख़ा है सब्सक्राइब करने से पहले मैं आपको एक पता दो कि हमारे चैनल पर अगर आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और नीचे एक प्यारिसी कमेंट्स लाइक अब है नच्था नहीं किया है तो व्लोग की शीरुओत करेंगे चाहिदूद से लिए प्लेन फोल पिलेंगे बाद में करेंगे लोग तो अब हम हम नास्ता कर लेंगे तो यह हमारे सुरेश भाए है और यह हमारे हमारी टिन्नु है साइसबाय स्व कि वह तो छो यह हमारा रेडि इस भॉल की दो रोटिSee इसमें चादुद है तो सुबह के टाइम में कभी रोटे गुल यह नहीं खाता हूं पहले उठने के पहले पहला खुराक बोले तो चादुद इसके बिना हमारा दिन ने चलो था तो पहले हम चादुद पिलेंगे बाद में आगे बढ़ेंगे तो अभी अमारा जग्दिश भाय का नास्ता चलू हो गया है जूद्धी लेख चला में परिश्चे बोलू जग्दिश भाय नास्ता कर रहे है यह अबर अमारी टिनू खेल रही है टिनू डांडे क्या आंगे इनी डांडे कुटें पड़िद भी टूंगे तो भी व्लॉग करते शुरूआत अब यह चुछ जो हमारे गाए है उसके बारे में बताएंगे तो जैसे आगे आपको सब पता ही चलने वाला है कि हम क्या बताने वाले है तो भी क्या हो गया है कि इतर न जो भारी सो ते झसे न हमको बारी को अवी दीखता देखो ओर गाहिए जो गाहिए कि प्ल uninсе आधय जो मेरी ना बच्ची मेरे सबसे प्रिया baptist gitti है क्योंकि मैं उसे बहुत हो प्रभ्यूस का ही ली Top रीडिए डीजी इन इसका विम मत प्रूंने तो लीज्ट व्हें आदेर ते आता है गार कि वैंगे आभी तो इसके वैसे देख रहा था हुआ से कि वह में बैठी थी मेरे बाजी में बैठी तो उठके बागी मैंने बुल्टी क्यों भाग रही है लेकिन लिली नी इदर देख अपनी माँ बेठी थी वह उड़ गई है तो भी पहले नास्ते का नास्ता करेंगे क्योंकि वह बोलेंगे तुमने तो नास्ता कर लेकिन मेरा थो भागते आ गई अभी नास्ता कर रही हो तो चलिए कि अटो कि अग्यों कि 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 अब ऑब दोट के गाई इसके नीचे बांदी है और इधर हमारे जो मैंज भाई है अभी कॉलेज के लिए टारी कर रहे तो अभी तो सबस्वीव बरस कर रहे हैं लेकिन पहले तो उसने पर जो यहां का जो गाई का जो गुबर फुरा उठा थीआ है उठाने के बाद अभी तो रेड़ी ओगे भाई काम बहुत करता है बहुत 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 भाई थोड़ा सब सर्मा रहा है लेकिन कोई बात ने यह मैरा मेरा सबसे चोटा भाई है इसका नाम है महेश आप आप सब की बहुत सारी कोमेंट आती कि आप की वीडियो नंट ने ब्च्चा बना क्योंकि नदी तो फिर्व थे तो यह इसकी आप नहीं मिल गई्जा कर ङा है तो अब इसको रीकौर होने में कम से कम एभल महिना लगेंगे दो से धाय महिने में ही रिकवर हो जाएंगा आप देख सकते हैं और हमारा जो गड़ा है वो सामने बेठा हुआ है तो आपको हम गड़ा से भी मिलाएंगे पिछले वीडियो में कॉमेंट्स दी कि भाई हमको गड़ा दिखाऊ तो भी इसका नाम है गड़ा पिछले वाला इसका नाम ने रखा भी तक हमने लेकिन यह हमारा गड़ा है तो गड़ा देख सकते हैं आप यह हमारे सबसे प्यारी गाई है तो यह हमारे सबसे प्यारी गाई है के पूरे जो बीना दूद के हैं जो बाखण बोलते हैं तो पिसले वीडियो में बहुत सार आपके कमेंट आए थी कि भाई आप जब गया बाखण चरने जाओंगे तो उसका वीडियो बनाओ तो अभी इस बार तो मैं वीडियो नहीं बना पाओंगा क्योंकि मेरे को थोड तो मैं वही करूंगा तो अभी तो फिलाल मेरे को काम है तो इसके वज़े से यह वीडियो बाद में आएगा आपके कॉमेंट्स आपने बहुत सारी किये थे और इसमें आप जो भी पूछना साथे हैं हमको तो आप नीचे इस वीडियो में कॉमेंट कर सकते हैं हम उसका अगल और तूर तूर नो यादा तो में आप जो काम हैं हमको पूछन आतला ऐसा सिर्त лиक काम हैं हम來到 यह भी पूना आपके को तंसमें आप में आप जो कि अ कि मां उदर बंदी हुए है तो इसको इदर बंदी है क्योंकि अभी सुभे ना दूद निकालने के बाद दूद इनका पीने का हो गया कि बहुत भागते हैं ऐसे मस्क्ति करने के लिए इदर से भाग उदर भाग तो यह चिखड में अगर कहीं पैर फिसल गया तो तूट सकता है इसकी वज़े से जो इसको हमने बांदिया है चोटए-छोटी बच्चे हुनको बांधना पड़ता है क्योंकि जगा इदर अच्छी नहीं है और यह जगा प्रपर हमारी नहीं है ने तो हम इधर जो तब ला होता है वो बांदे तो यह चिखड नहीं होगा लेकिन जगा ह तो हम नहीं कर सकते हैं, तो ऐसा ही चिखड़ है, तो इसके वज़े से इनको बांधना पड़ता है, तो अगर यह भागने गए और पैर फिसल गए, तो पैर भी तूट सकता है, तो उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है, बच्चों का. तो यह जो हमारा गड़ा है, वह खड़ा होगे, आप देख सकते हैं, गड़ा, जो यह खड़ा हो गया है, तो कि अभी तक बैठा था हो, अभी खड़ा होगे, अभी खड़ा हो गए है, तो ऐसे देखो आजू बाजू का जो लोकेशन है इसमां आपताएंगे इसमें तो आप देख सकते हैं वाजू में खेद हैं तो उसमें यह लगाई हुई है उसके एपाज साय बारे यह यह लकए ने जो काट ने जो काता होता काटे यह कर दाले से जा सकते हैं लेकिन आदित हैं उसकी वजे जाता है लेकिन आद्ञा preço के 1997 में आद dat ही बहुत सारे कोमेंट इस इस aríaकर ये आपके अगे पुरे के टो हाँ हमारे पूरे के पूरे जो Benson है अभी पूरे गेरगाय में हमारे पास जर्शी नसल की जो गाई है व भी हमारे पास we периode बना दूंगा क्यूंके बहुत सारी उसके भी कोमेंट्स यहत है कि भाई जर्शी नसल की गाई है व मत रखो अपनी जो में गीडिются में वीडियो बना दूंगा कि मैं कहां से लाया था और क्यों मुझे लाना पड़ा उसके लाने के पीछे भी कुछ रिजन था इसके वज़े से मुझे उससे लाना पड़ा तो बचबंसे में यह तो मेरे घर के ही गिर क्रॉस है क्योंकि इनकी जो माह है वह अभी मैं कम से कम साट-ाइट साल पहले लाया था तो अभी चोटी बच्ची और पहले कि उधर है तो उनका में पीछ ले वीडियो में मैं उसका पूर पूरा पूरा डीटेल हैं जो पाल सखर ai वाइट कलर क्यों अगर आप जानना चाहतें इसमें कुण सो कॉण सी नसल है तो हम आपको और ये खानद दीन आपको वीडियों बना के बता देंगे और इतने सारे गाइये सारे पूरे के पूरे जो गाइये है है इसमें पूरे गाइये का नाम है पूरे के पूरे जो स्टोडे बच्चे नाम है वह कि अभी यतना सारी हो गए 거는 Eso तो यह खेत है खेत में कुछ फसल उगी हुई है अगर यही बच्ची इसका नाम नहीं उदर जा रही है तो हम उसको वाश्री वाश्री बोल देंगे तो गुम जाएंगी क्योंकि उसको पता है आप पुनी रॉंग साड जा रहे बाकि सब इधर जा रहे वह इधर जा रही वा है लिए वाश्री जा रही है तो उसको अवाज देने का वाश्री तो घुम जाती हो तो वहां तक जानाने पड़ता है और गाई के इसके लिए पूरे के पूरे जोगाई है पूरे के पूरे गाई का नाम है जोड़ना पड़ता है नई तो फिशी पापा दोखा लेता है तो इस वीडियो में दोनों गाई है उधर तो यह जो दूद वाले गाई है इधर यह जो बीना दूद के गाई है बीना धाने अलग अलग बताया तो उस वीडियो में दोनों मियक्स सब्सक्राइब लेकर की मंता किता दे यह जम्यक्राइब बाइक के कॉमेट से भी आये थे कि फिछली वीडियो में एक आपनी बकरी डिग गए थे तो क्या हो गया कि आपके पास जब्दीज बख्री भी है क्या तो बिल्कुल एक ही बकरी है बाकी नहीं है क्योंकि हम खाली सोक से रखते हैं पहले हमारे पास पाच्छे थे तो वह उन करता है गारान खुनता तो मज़ी आने आता है तो डखावे जाता है आ है मैं तो यह दो में लच अनू अ कि अभी प्रिये हैं तो इसके वेचे से हुझे रहे हैं तो इसको बाइर ना चिकर ऊप गया है तो उसको अंदर बैठने दे और अभी दोस्तों बहुत प्यारे कारे तो बच्चे भी देने वाले हैं कि अभी किट्टा टाम लेंगी बाई कि टाम लेंगे एक महीना एक महीने में जो है यह अवाली प्यारी बख्री जो बच्चा देने वाली हैं एक महीने के बाद तो इसमें क्या है कि इल्ला ने है इल्ला न को उसको जगतिस बहुत प्यार करता है अपरे बक्राग दे गाड के, घंड वे, भैसुगे तो और हमारे पास पहले भैस भी थे, भैस कितने थे? 40 यह भैस भैस, 40 फैस कि भैस भैस थे, बहुत सब्वाद सब्वाहि भैस थे, तो उसमें यह हो गया कि बतरी मखरी कबाद मा को आपको. ग्यांच अब प्यार करता हूं तो भैस कभी भी अगर ऑमने ट्रेक्टर भर के लाएं और जो हमने जग्या चोटी कम पड़ती थी जग्या भी कम पड़ती तो इसके वाज़े से भागते जाने के एक दो बार मैंने देख लिया कि इस पेट पे उनका सिंग होता है मार दिया तो ऐसा हो गया फिल उसका भी में एक वीडियो बना दूगा क्योंकि मेरे पिताजी बुचले गए थ से वाप में से वापस आएं तब तक मैंने जत्ते भी भैश्टे सब बेज दी क्योंकि गाई कु मार रहे थे हो मेरे को बहुत बुरा लगा कि यह एक यह रखना है और तो पिता जब तक गुजञात सा और मैंने पूरे के बुरे बैंस बैस तो तो ऐसा था है से तो इसके व पूरी देज़ दी देख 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 भाई तमने घने फर्माई सावतियों है इंस्टाग्राम मा लायू मा तो हूँ पन जोतो हुए शू तो तेमें आज एक गाणू गई नाखो तमें स्वांग गई नाखो बाया तो गाणू उच पड़े ने ना यू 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 नो आले गारो ठोड़ो अपना गारा मात गई नाखो लो आखडी रडे ने काले दू बड़े इतो जने गारो खुंड़ो एने ख़बर पड़े नाई यू अधाच यहाँ तो सौंग कैसा लगा क्योंकि एसा ही कि रियली बहुत सारे मुझे कमेंट करते तो सौंग जो हमने अभी गाया ओ मोज मजा एक मस्ती के लिए था लेको ए सिरियस लिए नहीं एक मस्ती और जो हमारा यहां का काम होता है और गाय बताए है और जो आपने कोमेंट कीया था तो वह ही बताया तो नेक्स्त वीडियो हम हम जो गाय चराव जाने वाल है तो वीडियो बताएंगे तो जैसे कि हम कैसे गाई चराते हैं तो हमारा जो यहां का पूरा गाव है वो बताएंगे थान बड़ा गाउ है अगर फटा बता दिया तो सब को पता चल जाता है चोटले के बाझू में तौ गुजरियत मेरा हूए गाह में और माहरास्यमा में इसले वीडियो में में बता था कि मैं नासिक में रहता हूँ कि महाराश्ट में मुंबई से 500-200 किलोमेटर रहता हूं तो मुंबई के बाजु में 220 किलोमेटर रहता हूं तो कभी अगर नासिक में आते हो तो आओ हमारे घर पे करेंगे मौज मजा मस्ती और बाकी तो इस वीडियो का यही था कि मेरे को जो दिखानात हो दिखाया और कुछ मौज मजा मस्ती की है तो यही था और किसी को भी सिरियस होने की जरूरत नहीं है मौज करो मजा करो और लोग को यहीं खतम करेंगे और आपक वीडियो में उसका जरूर रिपलाई देंगे और एक बात यह भी कि आप हमारे चैनल पर आते हो वीडियो देखते हो चले जाते हो तो मेरी यही रिक्वेश्ट है आये हो तो लाइक करते जाओ कॉमेंट करते जाओ और सब्सक्राइब भी करते जाओ यार तो ऐसे सपोर्ट औ मुझसे और पिछले वडियो में बहुत सारा प्यार दिया आपने इसके लिए आप सब का देल से शुक्रिया तो बने रहे हैं इसे हमारे साथ हम ऐसे कोई व्लोग लाते रहेंगे और हम जितना हो सके उतना अच्छा कंटन देने के हम कोशिश करेंगे तो ऐसे सपोर्ट बन